नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khbar कार्यक्रम। भारतीय जनता पार्टी इन दिनों बुरी तरह से बौखलाई सी दिखाई दे रही है। उनके नेताओं के बोल बिगड़ गए हैं। यूं तो अक्सर ही उनके नेताओं के बोल बिगड़े रहते हैं, लेकिन इस बार मामला कुछ फर्क है। जब देश के गृह मंत्री अमित शाह या फिर मोदी मंत्रिमंडल में बहुत ही खास जगह पर विराजमान स्मृति ईरानी पूरी ट्रोल आर्मी के साथ एक यात्रा पर फोकस हो जाएं, लगातार एक के बाद एक बयान आने लगें, तो साफ ही लगता है कि कहीं ना कहीं बहुत गहरी चोट लग रही है। वरना सोचिए, जिस राजनीतिक दल के, यहां हम बात कर रहे हैं कांग्रेस के, कांग्रेस की लोकसभा में महज 53 सांसद हैं और भाजपा के 303। ऐसे में कांग्रेस की यह जो भारत जोड़ो यात्रा निकली है, इससे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को इतने बड़े लेवल पर परेशानी होना, इतनी मिर्ची लगना, कहानी कुछ और बता रही है। कांग्रेस ने 7 सितंबर से कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक अपनी भारत जोड़ो यात्रा शुरू की। तमिलनाडु के बाद इस समय वह केरल में चल रही है। और आप तब से लेकर अभी तक देखिए कि भाजपा किस तरह से इस यात्रा पर हमलावर है। एक के बाद एक लगातार बयान आ रहे हैं। कभी Rahul Gandhi की टी शर्ट की कीमत पर बवाल कटता है, बवाल मचता है, तो कभी उनके सोने के इंतजाम पर तंज कसा जाता है। लेकिन मजेदार बात यह है कि अभी तक भाजपा का यह तमाम जो दांव चल रहे हैं, यह उल्टे पड़ रहे हैं। लोग हमारे डिजाइनर प्रधानमंत्री, सॉरी, डिजाइनर कपड़ों और स्टाइल के शौकीन मिस्टर पीएम के 10 लखिया सूट, हजारों रुपए के चश्मे, घड़ी आदि की फोटो सोशल मीडिया पर वायरल कर रहे हैं। यहां तक कि टीवी डिबेट पर कांग्रेस के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, प्रतिनिधि हैं, प्रवक्ता हैं, वह भी लेकर जा रहे हैं। यानी लोगों की याद दोबारा से तरोताजा की जा रही है कि जिस टी शर्ट पर हमला BJP कर रही है, वह भूल जा रही है कि उनके खुद के नेता, प्रधानमंत्री हों, गृह मंत्री हों या फिर स्मृति ईरानी हों, वे किस तरह से स्टाइल में रहते हैं, लाखों रुपए में डील करते हैं। अब देखिए ना स्मृति ईरानी और उनके बयान। हम सब जानते हैं कि संसद से लेकर सड़क तक वह कांग्रेस पर भीषण रूप से आक्रामक तेवर रखती हैं और इस मामले में बहुत नाम कमाती हैं, बहुत बड़ा कद है उनका भारतीय जनता पार्टी में। वह कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा और कांग्रेस के नेता Rahul Gandhi के बारे में सार्वजनिक तौर पर मंच से झूठ बोलती हैं और झूठ भी बिल्कुल बिंदास अंदाज में, गरजते हुए, तंज कसते हुए, न जाने क्या क्या कह डालती हैं स्मृति ईरानी। सिडिशन तक की बात करती हैं, अलग-अलग ढंग की धमकी देती हैं और वह कहती हैं कि Rahul Gandhi ने कन्याकुमारी से जब भारत जोड़ो यात्रा शुरू की, उस समय विवेकानंद को प्रणाम करना वह भूल गए, जबकि सारी दुनिया ने देखा, आप भी स्क्रीन पर देख रहे हैं कि जब यात्रा शुरू हुई उस समय Rahul Gandhi ने वो वहां पर विवेकानंद मेमोरियल गए, बाकायदा वहां का चक्कर काटा और जो कुछ स्मृति ईरानी अपने बयान में कह रही हैं ठीक उसके उलट घटना घटित हो चुकी थी।
आज मैं पूछना चाहती हूं कांग्रेस पार्टी से, आप कहते हैं आप यात्रा कर रहे हैं भारत को जोड़ने की, अरे अगर कन्याकुमारी से चले तो कम से कम इतनी निर्लजता इतना दिखाते, स्वामी विवेकानंद जी को प्रणाम कर कर तो बताते, वो भी Rahul Gandhi को स्वीकार नहीं।
सवाल बहुत सीधा सा है कि कांग्रेस की यह जो अहम यात्रा चल रही है, भारत जोड़ो यात्रा, जो कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक अलग-अलग जगहों से होते हुए बहुत साफ संदेश देने की कोशिश कर रही है कि नफरत नहीं, देश को जोड़ने की जरूरत है। देश कितना बहुल है, कितना विविध है, इसके अनगिनत रूप इस यात्रा के दौरान सामने आएंगे और निश्चित तौर पर इस तरह की यात्रा का जोखिम उठाकर कांग्रेस पार्टी ने, Rahul Gandhi ने दूसरे ढंग से राजनीतिक पारी खेलने की कोशिश की है, जिसका उनको पूरा हक है, आप और हम सहमत हों या ना सहमत हों। लेकिन अभी तक जो दिखाई दे रहा है कि इस यात्रा को बड़े पैमाने पर लोगों का समर्थन है और शायद यह बात भारतीय जनता पार्टी को बड़े पैमाने पर परेशान करना शुरू कर चुकी है। वरना जिस तरह से Rahul Gandhi को टारगेट करके इस पूरी यात्रा को ही बदनाम करने की साजिश बड़े पैमाने पे शुरू कर दी गई है, नफरती एजेंट उतर चुके हैं, उससे मामला साफ दिख रहा है कि नफरत और जोड़ने के बीच का जो संघर्ष है वह दिनों दिन तीखा होता जाएगा और 2024 वैसे भी दूर नहीं है। एक तरफ कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा चल रही है और वहीं दूसरी तरफ विपक्षी दल भी अपनी यात्रा चला रहे हैं और ये यात्रा काफी दिलचस्प है। इसमें काफी संकेत मिल रहे हैं कि भारत में लोकतंत्र किस तरह से वाइब्रेंट है और किस तरह से जो संघीय ढांचा है, संघीय ढांचे में जो क्षेत्र यानी रीजनल पार्टीज और मुख्यमंत्रियों की जो भूमिका होती है वह कितनी अहम है। अभी हाल ही में हमने देखा कि Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar दिल्ली आए और तमाम दलों से उन्होंने मुलाकात की, उनके मुखियाओं से वे मिले। इसी क्रम में Bihar के उप मुख्यमंत्री Tejaswi Yadav का यह कहना कि Bihar में जिस तरह से भाजपा को बाहर किया गया, सत्ता से बाहर का रास्ता दिखाया गया, वह देश भर के विपक्षी दलों को रास्ता दिखाएगा। तेजस्वी साफ-साफ शब्दों में कहते हैं कि कांग्रेस एक बड़ी प्रमुख विपक्षी पार्टी है और इसके इर्द-गिर्द समीकरण बनाने का, गठबंधन बनाने का संकेत देते हैं। और वहीं देखिए तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव, वे दावा कर रहे हैं कि उनका दल भी राष्ट्रीय दल है, यानी वह नेशनल पॉलिटिक्स में, राष्ट्रीय राजनीति में एक अहम भूमिका अदा करने की दावेदारी कर रहे हैं। और यहां हमें नहीं भूलना चाहिए कि तेलंगाना में भी चुनाव होने हैं और भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से जमीन पर तेलंगाना सरकार को घेर रखा है, उसमें शायद अस्तित्व के लिए के चंद्रशेखर राव का विपक्ष के साथ आना उनकी मजबूरी दिखाई दे रही है। एक तरफ एक यात्रा चलती है जो बात करती है भारत को जोड़ने की, वहीं दूसरी तरफ ऐसे नफरती एजेंट पूरे देश भर में सक्रिय दिखाई देते हैं, फुल फॉर्म में दिखाई देते हैं, जो देश को तोड़ना चाहते हैं, देश को अलग-अलग एजेंडों पर बांटकर हिंसा के रास्ते पर उकसाना चाहते हैं। उत्तर प्रदेश में एक नया अयोध्या बनाने की तैयारी पूरे जोर शोर से चल रही है। इसी क्रम में जो ये अदालत का फैसला आया है बनारस की Gyanvapi मस्जिद को लेकर, वह बहुत साफ कर दे रहा है। उसको लेकर जिस तरह से जश्न मनाया जा रहा है कि इसे बड़े पैमाने पर प्ले किया जाएगा। Gyanvapi मस्जिद में अदालत ने यह कहा है कि हिंदू पक्ष की जो याचिका है उस पर वह सुनवाई करेंगे। वहां 5 हिंदू महिलाओं ने मिलकर इस परिसर में पूजा पाठ करने की अनुमति मांगी थी और हम सब जानते हैं कि यह रास्ता किस तरफ जाएगा। इस देश ने देखा था कि इक्यानवे बानवे में किस तरह से अयोध्या में बाबरी मस्जिद का ध्वंस किया गया था और जिस तरह का जश्न और जिस तरह का तनाव बनारस से लेकर लखनऊ में है, उससे संकेत बहुत साफ है कि इस पर बड़े पैमाने पर उग्र हिंदुत्व राजनीति, नफरती राजनीति करने की तैयारी हो रही है। और इसी क्रम में हम देख सकते हैं Karnataka और Bihar से आने वाले ये वीडियो, क्योंकि यह बता रहे हैं कि नफरत फैलाने वाले तत्व पूरी छूट के साथ नंगा नाच कर रहे हैं। अब आप देखिए स्क्रीन पर आपको यह जो वीडियो दिखाई दे रहा है, यह Karnataka में गणेश पूजा का एक जो जुलूस है उसका यह वीडियो। ये जो गाना बज रहा है, इसमें डीजे बज रहा है, वह इतनी गहरी हिंसा की बात करता हुआ है, देश के संविधान, देश के कानून व्यवस्था की धज्जियां उड़ाता है लेकिन कहीं से कोई कार्रवाई होनी बहुत दूर की बात लगती है। इसमें साफ-साफ शब्दों में जो गाना बज रहा है वह कह रहा है कि वह खून से धरती को नहलाने के लिए उतरे हैं। और भी बहुत कुछ बातें इस डीजे में, इस गाने में कही जा रही हैं। और यह अकारण नहीं है कि इस बार पूरी कोशिश की गई, हर बार की तरह तकरीबन, कि जो हिंदू उत्सव हैं, जो जुलूस हैं, वह मस्जिद से होते हुए उसके पास तक जाएं। अब यह देखिए, Karnataka के बल्लारी में Ganesh Chaturthi का जो जुलूस है वह मस्जिद तक पहुंचता है। मस्जिद पर जूते फेंके जाते हैं, तमाम भड़काऊ नारे लगाए जाते हैं और ये सब कुछ वीडियो में कैद है। चार लोग गिरफ्तार हुए। एक बात बहुत साफ है कि Karnataka में चुनाव होने हैं, विधानसभा के चुनाव की तैयारी चल रही है और ऐसे में Karnataka सरकार, भाजपा की जो Karnataka सरकार है, वह जिस बुरी तरह से अपने मिसमैनेजमेंट पर घिरी हुई है, भ्रष्टाचार में घिरी हुई है, उसमें उसके लिए बाहर निकलने का रास्ता सिर्फ यह नफरती एजेंट हैं। हिंदू मुसलमान के बीच जो विवाद है, इसी पर भरोसा कर कर भाजपा वहां पर चुनाव की वैतरणी पार करने की कोशिश कर रही है। लेकिन मामला सिर्फ Karnataka तक नहीं, हमें जो दिखाई दिया Bihar में, Bihar के सिवान में जिस तरह से महावीरी मेले के दौरान वहां पे जो जुलूस निकला है वह मस्जिद के सामने पहुंचता है और उग्र जुलूस निकालकर काट दो काट दो के नारे लगते हैं। यह सब बहुत साफ बता रहा है कि नफरती एजेंट हर जगह सक्रिय हैं। Bihar में सरकार बदल जाने के बावजूद अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हिंसा और उग्र माहौल बनाए रखें। दोस्तों, इस शख्स का चेहरा आप सब जानते ही होंगे। इनका नाम है Kunal Kamra, stand up comedian हैं। गुड़गांव में इनका एक कार्यक्रम होना था, उस कार्यक्रम को रद्द कर दिया गया। वजह, हिंदू होने के बावजूद विश्व हिंदू परिषद को लगा कि यह हिंदू विरोधी हैं, प्रोग्राम कैंसिल हो गया। इसका जो जवाब दिया कुणाल कामरा ने वह बहुत ही मस्त अपने अंदाज में, इसमें एक बहुत मार्के की बात कही, बहुत सटीक तंज कसा। उन्होंने कहा कि उन्हें किसी से कोई शिकायत नहीं है, आयोजकों से भी शिकायत नहीं, क्योंकि वह बेचारे क्या करते, वे पुलिस के पास जाएंगे और पुलिस तुम्हारे पास ही आएगी रिक्वेस्ट करने के लिए। कुल मिलाकर सिस्टम तुम्हारा ही है। मुझे खुशी इस बात की है कि कम से कम मैं तुम्हारे से ज्यादा हिंदू होने के टेस्ट में तुमसे जीत गया हूं। ऐसे में बहुत साफ है कि एक तरफ यह बच्चे हैं, एक तरफ भारत को जोड़ने की कोशिश है और दूसरी तरफ नफरत और नफरत और हिंसा है। इसमें से चुनाव हम सबको करना होगा, हर भारतीय को करना होगा, आपको और मुझको। आपसे एक अपील है, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए Khoj Khbar Newsclick. शुक्रिया।